जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल Shiv Shanti Classes पर। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं किलोग्राम के हिसाब कैसे करना है। जैसे आपको एक क्वेश्चन दिया है कि 5 किलोग्राम आटा का पैकेट का मूल्य एक सौ छिहत्तर रुपये है, ठीक। तो आपको निकालना है कि 2 किलो आटा कितने में आएगा या कि फिर 450 ग्राम आटा कितने में आएगा, ठीक। तो ऐसे क्वेश्चन ना बहुत प्रॉब्लम करते हैं, लेकिन मैं आपको ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको जिंदगी भर नहीं भूलेगा। वो 5 किलो का दे, उसके बाद चाहे 2 किलो का पूछे, 2.5 किलो का पूछे, 100 ग्राम का पूछे, 500 ग्राम का पूछे, आप सब कुछ बता सकते हो, ठीक। तो वन बाय वन समझते जाइएगा और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए टॉपिक की ओर चलते हैं। तो क्या बोल रहा है कि 5 किलो आटा के पैकेट का मूल्य एक सौ पचहत्तर रुपए है। तो पहले आपको लिखना है क्या कि 5 kg आटा का मूल्य कितना दिया है हमारे पास, एक सौ पचहत्तर रुपया, ठीक, एक सौ पचहत्तर रुपया दिया है। अब पूछ क्या रहा है, इसके बाद क्या देखेंगे आपको कि उसमें क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि 2 किलो आटा निकालना है हमें, 2 किलो आटा का मान निकालना है हमें कि कितने का आएगा। तो पूछ क्या रहा है, किलो में पूछ रहा है। तो जब क्वेश्चन किलो में पूछे तो आपको क्या करना है, आपको पहले जब क्वेश्चन दिया है कि 5 किलो आटा का मान, तो आपको 1 किलो आटा का मान निकालना है। यहाँ पे हमारा ऐकिक नियम लगेगा, ठीक। तो 5 किलो आटा है, जब इतने रुपए में आ रहा है तो 1 किलो आटा कितने में आएगा, 1 किलो आटा का मूल्य, मूल्य कितने में आएगा हमारे पास, 175 भाग दे देंगे 5 का, तो ये हो जाएगा पांच तिहाई पंद्रह और पचम पच्चीस, पैंतीस रुपए। कितना आ गया, 1 किलो आटा का माल आ गया, मतलब मूल्य आ गया 35 रुपया। जब हमारे पास 1 किलो का मूल्य आ गया है तब वो चाहे 2 किलो के बारे में पूछे, चाहे 10 किलो के बारे में पूछे, चाहे 1000 किलो के बारे में पूछे, हम बहुत आसानी से दे सकते हैं। तो हमने क्वेश्चन में पूछा है कि 2 किलो आटा का मूल्य, 2 किलो आटा का मूल्य कितना हो जाएगा हमारे पास, 35 गुणे 2, तो क्या हो जाएगा हमारे पास 70 रुपया। अब आपको दिमाग में आना चाहिए, कुछ बच्चों के जो बेसिक से देख रहे हैं, जिनको ये बारे में बहुत पहली बार देख रहे हैं ऐसे वीडियो, तो देखिए यहाँ पे ये डाउट आना चाहिए कि सर यहाँ पे तो भाग दिए हैं आप और यहाँ पे आप गुणा किए हैं, ये कैसे? ऐसा इसलिए कि हम यहाँ पे क्या हुआ, ज्यादा था ये, ज्यादा से हम कम गए हैं, तो जब ज्यादा से कम जाना होता है, अर्थात जब ज्यादा ज़्यादा से कम जाना होता है तो हम क्या करते हैं, भाग देते हैं। और जब कम से ज़्यादा की ओर जाना होता है तो हम क्या करते हैं, गुणा करते हैं। हमने एक से दो में गए अर्थात कम से ज्यादा में गए तो हमने क्या किया, गुणा किया है। जितना में गए हैं उतने का गुणा, जितने में गए हैं उतने का भाग। आ गया समझ में? तो ये तो रहा हमारा पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, हमें करना है 450 ग्राम का। वहां पे तो किलो में था, अब यहां पे ग्राम में है। तो दिया क्या है हमारे पास, 5 किलो आटा का मूल्य हमें दिया हुआ है। कितना दिया है, 175 रुपया। ठीक, तो जब हमारे पास किलो में क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन पूछा था किलो में कि 2 किलो का मान निकालो, तो हमने क्या किया था, 1 किलो का मान निकाला था। लेकिन जब हमारे पास पूछेगा 450 ग्राम का, अर्थात ग्राम के बारे में, तो हम क्या करेंगे, 1 ग्राम का मान निकालेंगे। 1 ग्राम आटे का मूल्य कितना होगा। ठीक, तो कैसे करेंगे, जब 5 किलो, 5 किलो मतलब क्या करेंगे, 5000 ग्राम, क्योंकि आपको पता है कि 1 किलोग्राम बराबर 1000 ग्राम होता है। ठीक, 1 किलोग्राम बराबर 1000 ग्राम, तो 5 किलोग्राम बराबर कितना हो जाएगा, 5000 ग्राम। नॉर्मल सी बात है। तो यहां पे हो जाएगा 5 किलोग्राम अर्थात 5000 ग्राम का आटा का मूल्य क्या हो जाएगा, हमारे आटा का मूल्य हो जाएगा वही है 175 रुपया, क्योंकि आप 5 किलोग्राम बोलो या 5000 ग्राम बोलो। अब मैं यदि 1 ग्राम बोल दूं, 1 ग्राम आटा का मूल्य, तो यहां पे क्या होगा, ये पूरी वैल्यू भाग में चली जाएगी, क्योंकि हम क्या बोले थे कि ज्यादा से यदि कम में जाना है तो हम क्या करते हैं, भाग करते हैं। तो 175 में हम 5000 का भाग दे देंगे। अब हम इसका वैल्यू अभी नहीं निकालेंगे क्योंकि हम कैलकुलेशन करेंगे। अब मैं यहाँ पे पॉइंट के साथ वन बाई वन आपको कैलकुलेशन भी सिखा रहा हूँ ताकि आपको कम समय लगे। आप यहाँ भी काटेंगे फिर आपको काटना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि आपका भी तो 1 ग्राम का आया है, हमें निकालना क्या है, 450 ग्राम। तो 450 ग्राम आटा का मूल्य ये कितना हो जाएगा, 175 बटे 5000। ये तो हुआ 1 ग्राम का, निकालना क्या है, 450 ग्राम का। तो जब हम कम से ज्यादा में जाते हैं तो हम क्या करते हैं, गुणा करते हैं। तो ये पॉइंट तो आपको समझ में आ गया होगा। तो यदि हम इसको पहले सॉल्व करते फिर इससे गुणा करते तो वो हमें प्रॉब्लम दे देता।
अब सॉल्व करेंगे तो बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। एक जीरो से एक जीरो गया, ठीक। अब पाँच से करेंगे तो ये सौ हो जाएगा नीचे, और पाँच नमा पैंतालीस। अब इधर गुणा कीजिए, इसमें नीचे सौ है तो इधर गुणा कीजिए, नौ अपना पैंतालीस, हासिल आ गई चार, नौ सत्ते तिरसठ, चौसठ पैंसठ छाछठ सड़सठ, सड़सठ मतलब सात, हासिल आई छः, नौ एक कम नौ और नौ छः पंद्रह, इतना बटे सौ आया है। तो सौ में कितने शून्य हैं, एक और दो, तो दो अंक को छोड़कर आपको पॉइंट लगा देना है। तो इसकी वैल्यू कितना आ गई, पंद्रह रुपया पचहत्तर पैसा। तो पंद्रह दशमलव पचहत्तर मतलब पंद्रह रुपया पचहत्तर पैसा आपके 450 ग्राम आटे का मूल्य होगा। तो उम्मीद करते हैं ये दोनों तरीका आपको समझ में आ चुका होगा। ठीक, यदि आ गया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। जो नए बच्चे हैं, अर्थात जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो प्लीज इस रेड बटन को क्लिक कीजिए। जैसे आपने ऐसे वीडियो देख रहे हैं, आपको नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया होगा। जो बच्चे नहीं किए होंगे, जो किए होंगे उनको ऐसा दिख रहा होगा। ठीक, उसके बाद जब ऐसा दिखेगा तो बेल आइकन पर क्लिक करेंगे, उसमें से तीन ऑप्शन पूछेगा, तीन में से आपको ऑल पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा, आप इस शिव शांति परिवार के एक सदस्य बन जाएंगे और आपको जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो, तो आपको नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाएगा कि हमने नई वीडियो यहाँ पे अपलोड कर चुकी है। ठीक, वीडियो अच्छी लगी हो तो आप दोस्तों को इसको शेयर भी कर सकते हैं, बहुत अच्छा होगा, क्योंकि नॉलेज वो ऐसी चीज़ है जिसको जितना बांटोगे ना उतना बढ़ेगा। यदि उसको संभाल कर रखने की कोशिश करोगे तो वो आप ज्ञान प्राप्त कर ही नहीं पाओगे, क्योंकि कुछ चीज़ें दूसरों से आपको पता चलती है और आप भी जो अपना ज्ञान है वो दूसरों को देंगे तो आप भी उस हिस्से का बन जाओगे। यदि इसी तरह सब कोई सोचे कि भैया क्यों मैं बताऊं दूसरे को, तो फिर वो भी सोचेगा, फिर आप तक नॉलेज कैसे पहुंचेगा। तो क्या कीजिए, इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, आप फेसबुक ग्रुप में, कहीं भी हर जगह फैला दीजिए, ठीक है ना। और जहाँ पे जब क्लिक करेंगे ना Shiv Shanti Classes में, तो हमारा चैनल ओपन हो जाएगा। वहाँ पे अंदर जाइएगा तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेगी। नाइन्थ क्लास के बच्चे हैं तो नाइन्थ क्लास की पूरी मैथ कंप्लीटली सॉल्व की गई है। टेंथ क्लास के बच्चे हैं तो टेंथ क्लास के बारे में बताया गया है, पूरी मैथ सॉल्व की गई है। और यदि ग्रेजुएशन के बच्चे हैं या कंपटीशन के बच्चे हैं तो उनके लिए क्या है कि हम ट्रिक बाय ट्रिक मैथ को कैसे सरल किया जाए, कैसे स्क्वायर निकाला जाए, कैसे वर्ग निकाला जाए, या कि कैसे क्यूब निकाला जाए, दो नंबर दो अंकों का गुणा हम कैसे करते हैं, तीन अंकों का गुणा कैसे कर सकते हैं बहुत जल्दी से जल्द कम समय में। तो बहुत सारे ट्रिक हम बता रहे हैं इस चैनल पर। तो ट्रिक ठीक, तो इस चैनल पर विजिट कीजिए और देख लीजिए, पसंद आए तो बिल्कुल आप इस चैनल से जुड़ जाइए। जुड़ना कैसे है, सब्सक्राइब करने पे आप जुड़ जाएंगे। ठीक, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।